Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Start कर रहे हैं सेट सी, मतलब सेट थ्री प्री बोर्ड परीक्षा 2023। मतलब ये जो हमें पेपर दिए गए थे, ये हमें पेपर दिए गए थे प्रैक्टिस पेपर के तौर पे सभी स्कूलों में माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के कक्षा बारहवीं का भौतिकी का पेपर है जो कि होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 का तो करते हैं question number paper, paper number three. इसके पहले मैंने आपको पेपर नंबर वन और पेपर नंबर टू करा दिए हैं। चलिए तो देखते हैं, स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले है सही विकल्पों का चयन कीजिए। पहला क्वेश्चन है कुलाम, एक कुलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या तो आपको याद हो चुका होगा, ये होता है six point two five into ten की पावर एटीन। लिखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई यहाँ पे, प्रिंटिंग मिस्टेक है, टेन की पावर एटीन ये हुआ करता है। किससे निकालते हैं? Q equal to N E का इस्तेमाल करके आपने निकाला होगा। तो फिलहाल अब इतना वक्त तो नहीं है क्योंकि एग्जाम सर के ऊपर है, तो जल्दी से मैंने आंसर बता दिया six point two five into ten की पावर एटीन। अतिचालकता पदार्थ की चालकता कितनी होती है? देखिए अतिचालक का जो प्रतिरोध होता है शून्य होता है, इसलिए इसकी चालकता कितनी होती है? अनंत हुआ करती है। चलिए अगला क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा में प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्न में से स्वतंत्र होता है। जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है वो कुंडली के प्रतिरोध में से स्वतंत्र होता है, बल्कि ये फ्लक्स में परिवर्तन पर, फेरों की संख्या पर, समय पर निर्भर करता है, क्योंकि E is equal to होता है N D phi by D T. देखिए यहाँ पे कुंडली में फेरों की संख्या भी आ रहा है, फ्लक्स भी आ रहा है, समय भी आ रहा है, मगर कुंडली का प्रतिरोध नहीं आ रहा है, तो ये प्रतिरोध से मुक्त होता है। ठीक है, ओके, प्रेरित विद्युत वाहक बल। बट यदि प्रेरित धारा होती तो प्रेरित धारा प्रतिरोध पर भी निर्भर करती है। चलिए अगला क्वेश्चन, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला अवतल लेंस और 25 फोकस दूरी वाला उत्तल लेंस अगर संपर्क में रखे हुए हैं तो आपको इसकी संयोजन की फोकस दूरी बतानी है। तो देखिए one upon F equal to होता है one upon F one plus one upon F two. तो एफ वन अवतल है, अवतल की फोकस दूरी कितनी आ गई? वन अपॉन ट्वेंटी और प्लस वन अपॉन कितनी होगी? ट्वेंटी फाइव, क्योंकि उत्तल की प्लस में हुआ करती है। चलिए सॉल्व कर देते हैं। देखिए तो आपके पास में आंसर कितना आएगा, वन अपॉन एफ, ये देखिए एफ है इक्वल्स टू ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम निकाल लो पहले भाई साहब पहले, तो ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम पाँच से गए चार बार और ये गए पाँच बार, और ये फिर पाँच से एक बार आएगा, ओके, फिर ये चार से एक बार, पाँच पाँच पच्चीस और सौ, मतलब आंसर कितना आ गया, सौ आ गया यहाँ पे। माइनस का बीस मतलब माइनस का पाँच और प्लस का हो गया ये चार, तो one upon F equal to हो गया माइनस एक अपॉन हंड्रेड, पलट दोगे तो माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर, तो करेक्ट आंसर होगा इसका सी माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर। चलिए अगला क्वेश्चन, फिर से यही क्वेश्चन आ चुका है, 600 वोल्ट विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन की संबद्ध तरंग। देखो भाई पिछले बार 150 वोल्ट था, ओके, और 150 वोल्ट में कितना आ रहा था आपके पास में, एक एंगस्ट्राम इसका आंसर आ रहा था। अब आपको बताना है कि 600 वोल्ट विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन आपके पास में जो वोल्टेज है वो 600 दे दिया गया है, ओके। अब आपको बताना है कि की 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 क्या इलेक्ट्रॉन की संबंध तरंग दैर्ध्य कितनी होती है? तो देखिए मैंने बताया था लैम्डा इक्वल टू होता है H upon P. Okay, lambda equal to H upon P, और इसको सॉल्व करके आता है lambda equal to P equal to कितना होता है अंडर रूट टू एम और ई, ई मतलब एनर्जी, और एनर्जी यहाँ पे बन जाती है कितनी, इलेक्ट्रॉन ई इंटू वोल्ट। तो यदि आप यहाँ पर रख देते हैं V का मान कितना 600 रख देते हैं, 600 वोल्ट यदि आप यहाँ पर रख देते हैं तो आपको बताना है कि तरंग दैर्ध्य की वैल्यू कितनी हो जाएगी। ओके, तरंग दैर्ध्य की वैल्यू यहाँ पे कितनी हो रही है, तो इसका आंसर सॉल्व करिए, आपका आंसर आएगा इसका टू एंगस्ट्राम। ओके, 600 विभवांतर पे जो त्वरित इलेक्ट्रॉन है उसकी जो तरंग दैर्ध्य आएगी वो दो इलेक्ट्रॉन आ जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन, परमाणु स्वयं में क्या होता है भाई? परमाणु स्वयं में उदासीन होता है, क्योंकि जितने प्लस होते हैं इसके पास उतने ही माइनस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो टोटल चार्ज जीरो हो जाता है। परमाणु के नाभिक में अवश्य होता है भाई, प्रोटॉन, पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन तो इलेक्ट्रॉन तो होता ही नहीं है। अब आपको बताना है परमाणु के नाभिक में अवश्य होता है, तो नाभिक में न्यूट्रॉन भी हो नहीं सकता है। ओके, जैसे एग्जाम्पल वन एच वन, देखिए न्यूट्रॉन कितने हैं, जीरो हैं। ओके, पॉजिट्रॉन की भी कोई जरूरत नहीं, मगर प्रोटॉन जरूर होगा। ओके, परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन जरूर होगा। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन ये आ चुका है, रिक्त स्थानों की पूर्ति। सेल के दोनों इलेक्ट्रोड की दूरी बढ़ाने पर इनके सेल का आंतरिक प्रतिरोध, देखो दूरी बढ़ेगी आंतरिक प्रतिरोध भी बढ़ जाएगा, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, बढ़ जाएगा। चुंबकीय फ्लक्स में दर में परिवर्तन की दर किसके अनुपातित होती है भाई साहब? प्रेरित विद्युत वाहक बल के, ई, ई यानी प्रेरित विद्युत वाहक बल। किसी लेंस को उसके पदार्थ के अपवर्तनांक के द्रव में डुबोने पर उसकी फोकस दूरी क्या हो जाती है? उसी के पदार्थ के अपवर्तनांक में, तो उसी के पदार्थ में अपवर्तनांक में डुबाओगे तो उसकी फोकस दूरी अनंत हो जाएगी और वह एक प्लेन पारदर्शी पट्टिका के समान व्यवहार करेगा। बिल्कुल सही। व्यतिकरण के लिए दोनों तरंगों की आवृत्ति क्या होनी चाहिए भाई? व्यतिकरण के लिए दोनों तरंगों की आवृत्ति समान होनी चाहिए, तभी तो व्यतिकरण होगा, नहीं तो व्यतिकरण कैसे होगा। ओके, आ, ये हो गया, समान हो गया। Then इसके बाद फोटॉन का विराम द्रव्यमान कितना होता है? शून्य होता है। निध अर्धचालक में कौन सा परमाणु अपमिश्रण करके एन प्रकार के दवाई पंच संयोजी, पंच संयोजी परमाणु को मिलाया जाता है निज अर्धचालक, निज मतलब शुद्ध। ओके, पीएन संधि में कौन सी बायस अनुप्रयुक्त किए जाने पर इसकी अवक्षय परत की मोटाई बढ़ जाती है? रिवर्स बायस, जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हैं पश्च दिशिक या उत्क्रम अभिनति। ओके, इसको पश्च दिशिक, पश्च दिशिक बोलते हैं हिंदी में। पश्च, अरे यार बार बार एक ही मात्रा लग जाती है, पश्च पा आधा सा, पश्च दिशिक अभिनति इसको बोलते हैं ना, या इसको उत्क्रम अभिनति भी बोलते हैं, इसको इंग्लिश में रिवर्स बाइस बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। किसी प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान कितना है? यार मेरे को ये लग रहा है कितना, ये शून्य दिख रहा है मेरे को। ओके, ये शून्य वैसे होगा नहीं, एक पूर्ण, अच्छा आई, यार किसी प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान आई जीरो दिया है, अब समझ में आ गया क्वेश्चन। किसी प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान आई जीरो है, एक पूर्ण चक्र में इसका औसत मान, यार प्रत्यावर्ती धारा हो वोल्टेज हो, एक चक्र में इसका औसत मान हमेशा शून्य होता है। ओके, किसी विद्युत परिपथ को भंग किया जाता है तो प्रेरित विद्युत भाग की दिशा कहाँ होगी?
प्रेरित विद्युत धारा की दिशा कहाँ होगी? मुख्य धारा की दिशा में। आंसर क्या होगा? मुख्य धारा की दिशा में। फिंगरप्रिंट की जांच करने के लिए कौन सी तरंगे उपयोग में लाई जाती है? देखिए फिंगरप्रिंट की जांच करने के लिए जो तरंगे उपयोग में लाई जाती है उनका नाम है पराबैंगनी। ओके, पराबैंगनी से फिंगरप्रिंट की जांच की जाती है। यस, 10 सेंटीमीटर गहराई वाले में द्रव भरा है जिसके तले में 8 सेंटीमीटर की गहराई नापी जाती है, अपवर्तनांक आपको कितना होगा? तो देखिए भाई फॉर्मूला क्या होता है, H dash equal to H by mu. Okay, मतलब आभासी गहराई बराबर वास्तविक गहराई बटे म्यू। तो म्यू इक्वल टू कितना हो जाएगा, H upon H dash, H upon H dash, है ना। तो एच मतलब वास्तविक गहराई कितना है 10 और एच डैश कितना है 8, तो आपके पास म्यू कितना आ जाएगा 10 बटे आठ बोले तो 1.25। तो ये फॉर्मूला काम कर गया यहाँ पे। प्लांक नियतांक का मात्रक आपको बताना है, प्लांक नियतांक का मात्रक और इसका विमीय सूत्र। तो भाई साहब प्लांक नियतांक का मात्रक कितना होता है, जूल सेकेंड। क्या होता है, जूल सेकेंड। क्यों होता है, E equal to H nu होता है, तो एच इक्वल टू कितना हो जाएगा, E upon nu. Okay, one upon nu कितना होता है, फ्रीक्वेंसी, मतलब E into time period, sorry एक टाइम पीरियड एक बटे फ्रीक्वेंसी मतलब टाइम पीरियड, तो ई फॉर जूल और टी फॉर टाइम पीरियड। विमीय सूत्र आपसे बनी जाएगा, जूल का कितना होता है एम एल टू टी की पावर माइनस टू और टी का कितना हो जाएगा सेकेंड का टी हो जाएगा, तो आंसर कितना आ जाएगा एम एल टू टी की पावर माइनस वन। यस, दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कितनी होती है भाई साहब, तो देखिए फॉर्मूला होता है minus thirteen point six upon N का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कर दो कितना आ जाएगा चार, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है minus thirteen point six upon N का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कर दिया चार आ गया। एंड गेट के लिए बूलियन व्यंजक निकला है, तो y इक्वल टू कितना होगा ए इंटू बी, ये हो गया एंड गेट के लिए बूलियन व्यंजक। चलिए अब आ चुका है सही जोड़ी हम लोग को बनाना है। यस, तो टेन की पावर फोर गॉस, भाई साहब देखिए गॉस और मैक्सवेल क्या है। जो गॉस हुआ करता है, ओके, गॉस होता है वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का सीजीएस मात्रक होता है, and one tesla equal to ten की पावर फोर गॉस होता है, and one weber equal to ten की पावर एट मैक्सवेल होता है। तो टेन की power four gauss equal to one tesla and ten की power eight maxwell equal to one weber. चुंबकीय आघूर्ण, चुंबकीय आघूर्ण क्या होता है इकाई एम्पियर मीटर स्क्वायर, और चुंबकनशीलता की तीव्रता, चुंबकनशीलता की तीव्रता बनेगा क्या एम्पियर मीटर इनवर्स। चुंबकनशीलता की तीव्रता क्या बनेगी एम्पियर मीटर इनवर्स। चलिए अब देखिए अवरक्त किरणें, परावैगनी किरणें, गामा किरणें। तो गामा किरणें की भेदन क्षमता क्या होती है सर्वाधिक हुआ करती है, है ना, तो इसका थर्ड का तो सी हो जाएगा, इसकी भेदन क्षमता क्या होती है सबसे ज्यादा। ओके, अवरक्त किरणों का कौन सा गुण होता है ऊष्मीय गुण होता है। पराबैंगनी किरणें क्या करती हैं इनका ओजोन मंडल के द्वारा अवशोषण हो जाता है। तो ये तीनों सॉल्व हो गए, बहुत ही आसान क्वेश्चन। अब चलते हैं उत्तर लिखने के लिए, लघुत्तरीय प्रश्न आ चुके हैं यहाँ पे। विद्युत आवेश के दो गुण, नंबर वन संरक्षित रहता, दूसरा ये किस नेचर का बीजगणितीय योग का सपोर्ट करता है। ओके, किसी खोखले आवेश के कारण विद्युत विभव नियत क्यों रहता है, क्योंकि नियत क्यों रहता है? यहाँ पर पूछा गया है विद्युत गोले चालक के कारण विद्युत आवेश नियत क्यों रहता है? क्योंकि अंदर हर बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है और आपको पता है कि V equal to कितना हुआ करता है, सॉरी E equal to होता है कितना, delta V upon delta R। तो V अगर नियत होगा तो चुंबकीय विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जीरो हो जाएगी, इसलिए ये नियत रहता है। ओके, गाड़ी स्टार्ट करने पर उसकी हेडलाइट मंद क्यों हो जाती है? गाड़ी स्टार्ट करने पर उसकी हेडलाइट जो होती है वो मंद क्यों हो जाती है? भाई आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता होगा इसलिए, है ना। यहाँ पर धारा का मान, ये जो धारा का मान कम हो जाता है, ओके, इसलिए इसकी लाइट जो होती है मंद हो जाती है। चलिए अगला, किसी चालक का ताप बढ़ाने पर इसका प्रतिरोध क्यों बढ़ जाता है? तो चालक का ताप बढ़ाने पर जो फॉर्मूला होता है V D equal to M upon sorry M upon N E square tau, ये होता है फॉर्मूला शायद इसका अनुगमन वेग का। तो जब आप ताप बढ़ाते हो तो रिलैक्सेशन टाइम कम हो जाता है और रिलैक्सेशन टाइम कम होने से सॉरी ये रो का फॉर्मूला लिखना था मुझे, यस रो का, तो ये टाउ का मान कम हो जाएगा जिससे कि रजिस्टिविटी बढ़ जाएगी और रजिस्टिविटी का रिलेशन किससे होता है? सीधे रो एल अपॉन ए से, जिससे रजिस्टिविटी यानी विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ने से रेजिस्टेंस भी बढ़ जाएगा। तो चालक का तापमान बढ़ाने से प्रतिरोध बढ़ जाता है। एम्पियर का परिपथीय नियम आपको पता है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रेखीय समाकलन जो होता है उस लूप से संबंधित करंट के म्यू जीरो गुणों के बराबर होता है। एमीटर और वोल्ट मीटर में दो अंतर बहुत ही सिंपल है। एमीटर धारा का मापन करता है, वोल्ट मीटर वोल्टेज का मापन करता है। एमीटर को मेंस लाइन के साथ श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर को मेंस लाइन के साथ समांतर क्रम में। फेराडे के विद्युत चुंबकीय नियम के प्रेरणा संबंधी नियम लिखो। दो नियम बताए थे मैंने, पहला नियम था जब तक है जहाँ, और दूसरा नियम है कि जो विद्युत वाहक बल होता है वो अनुक्रमानुपाती होता है फ्लक्स परिवर्तन की दर से, है ना। गुणता गुणांक क्यू क्या है? क्वालिटी फैक्टर आपको बताना था। क्वालिटी फैक्टर क्या होता है? तो क्वालिटी फैक्टर, एक मिनट, आर बाई एल कुछ था, अभी मुझे राइट now ये भूल गया क्वालिटी फैक्टर, बट इसका फॉर्मूला जो था इसमें सर्किट की क्वालिटी निकालने के लिए किया जाता है, इसको आप देख लीजिएगा। ओके, इसका फॉर्मूला ऐसा कुछ होता है, XL upon I think Z कुछ हुआ करता है ऐसा फॉर्मूला। यस, चलिए देख लेंगे, अभी बता दूंगा मैं आपको देख करके। चलिए, सघन माध्यम में स्थित वस्तु को विरल माध्यम से देखा जाता है तो वह कुछ ऊपर उठी हुई दिखाई देती है। हाँ, क्यों पूछ रहा होगा। सघन माध्यम में स्थित वस्तु को विरल माध्यम से देखा जाता है तो वह कुछ ऊपर क्यों उठी दिखाई देती है? यस, अपवर्तन की वजह से होता है। इसे ना, सघन माध्यम में कोई वस्तु है और विरल माध्यम से आप देखते हो तो उसको ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, अपवर्तन की वजह से होता है। आपने देखा होगा परख नली वगैरह होती है या सिक्का वगैरह हुआ करता है, तो एक तो इसकी रे सीधे निकल जाती है, ओके, दूसरी रे जो होती है इस तरीके से निकलती है, तो इसका जो आभासी प्रतिबिंब बनता है वो थोड़ा ऊपर उठाई दिया देता है ना। यस, प्रकाश के तरंगों का अध्यारोपण सिद्धांत क्या कहलाता है? जब प्रकाश की तरंगें ओके किसी बिंदु पर मिलती हैं तो उस बिंदु का जो, उस बिंदु पर जो परिणामी तरंग का जो विस्थापन होता है वो उनके अलग-अलग विस्थापनों के योग के बराबर होता है। Y one vector plus Y two vector, इसको तरंगों का अध्यारोपण कहते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव किसे कहते हैं? मैंने पढ़ा रखा है। डी ब्रॉगली की तरंग तरंग सिद्धांत कण तरंग सिद्धांत क्या है? तो मैंने बताया था, डी ब्रॉगली ने बताया था कि जो विकिरण होता है वो एक साथ कण के तरह और तरंग के समान भी व्यवहार करता है, इसको डी ब्रॉगली का तरंग सिद्धांत कहते हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी किसे कहते हैं? ओके, तो आपने लाइमन है ना, बामर, लाइमन पाश्चन बामर आपने पढ़ा है। तो ट्रांजिशन के आधार पर बता दीजिएगा कि जब आपका जो ट्रांजिशन होता है इस हाईएस्ट सीरीज से लोएस्ट सीरीज पे होता है या किस सीरीज पे होता है, तो उसको आप बामर सीरीज कहते हैं। नाभिकीय विखंडन, जब एक बड़ा नाभिक न्यूट्रॉन की अभिक्रिया से कंपेरेटिवली छोटे छोटे नाभिकों में टूट जाता है, इसको नाभिकीय विखंडन कहते हैं। ऊर्जा बंध के आधार पर चालक विद्युत रोधी में दो अंतर, तो चालक बैंड में क्या होता है, संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के ऊपर अतिव्यापित होते हैं, और यहाँ पर जो आपका विद्युत रोधी होता है इनमें दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा अंतर हुआ करता है, तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा, छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट से भी ज़्यादा का अंतर होता है। अर्धचालक अर्धचालक युक्तियों की दो विशेषताएं बताइए, तो ये अधिक ताप पर जो होती हैं अच्छा व्यवहार करती हैं और इनमें डोपिंग करके इनकी क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। ओके, ये सब लिख दीजिएगा। ये तो आकर्षण बल निकालना है, बड़े आराम से आप निकाल सकते हैं आकर्षण बल की गणना, है ना। ये दोबारा एक क्वेश्चन आ चुका है, लगभग हर सैंपल पेपर में आया हुआ है। गोले के अंदर और बाहर विभव बिल्कुल समान आएगा, पृष्ठ पर भी सेम आएगा। चलिए अगला, किरचॉफ के नियम लिखिए। पर दो नियम होते हैं किरचॉफ के, एक किरचॉफ का करंट का नियम, दूसरा किरचॉफ का वोल्टेज का नियम, इनकी व्याख्या कीजिए। एन सेलों के श्रेणीक्रम संयोजन का तुल्य प्रतिरोध मैंने करा रखा है, एन सेलों को जोड़ दीजिए और उसका तुल्य प्रतिरोध आप निकाल दीजिए, ठीक है ना। इसमें केवल प्रतिरोध निकालना है। चलिए इसके बाद ये मैंने करा रखा है क्वेश्चन, आपको पिछले सैंपल पेपर में भी यही आया था, ये वाला भी क्वेश्चन जो है मैं, मैंने पिछले सैंपल पेपर में करा रखा है। चलिए नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा छोटा कर लिया जाए इसको, यस ये तो बहुत ही ज़्यादा हो गया, हाँ चलिए ओके डन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 16, 3 सेंटीमीटर ऊंची किसी बिंब में फोकस दूरी के सामने कहाँ रखा जाएगी, 6 सेंटीमीटर ऊंचा प्रतिबिंब प्राप्त हो। तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको इसमें क्या करना है, one upon F equal to one upon U plus one upon V का कंसेप्ट यूज करना है। सॉरी क्या है ये, फोकस लेंस है ना, लेंस है, तो V one upon V minus one upon U use होगा। ओके, और यहाँ पर 6 सेंटीमीटर ऊंचा प्रतिबिंब मतलब कि m equal to V upon U का कंसेप्ट इस्तेमाल करके आप इसको यूज कर लीजिए, v और u में रिलेशनशिप आ जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये दोबारा मैं बता रहा हूँ, फिर से आ चुका है क्वेश्चन। बीटा इक्वल टू कितना होता है, lambda capital D upon small D का इस्तेमाल करके इसको भी सॉल्व कर लीजिए। अर्धतरंग डिस्टकारी पी एन जंक्शन डायोड का वर्णन निम्न के अनुसार परिपथ का नामांकित चित्र, कार्यविधि, निवेशी व निर्गत विभव का समय के सापेक्ष परिवर्तन आरेख बता चुका हूं मैं। ओके, पीएन संधि डायोड में अग्र व पश्च अभिनति को समझा करके धारा प्रवाह हेतु अभिलाक्षणिक कर्व। तो अग्र अभिनति में देखिए कुछ इस तरीके का होता है, यहाँ पर बैरियर वोल्टेज होता है जो कि अग्र अभिनति लगाते ही टूट जाता है, तो यहाँ पर धारा बढ़ती है। और पश्च अभिनति में क्या होता है, जेनर डायोड, जेनर ब्रेकडाउन हो जाता है, तो धारा अनलिमिटेड हो जाती है, ठीक है। पी ये हो गया अग्र धारा प्रवाह हेतु अभिलाक्षणिक, अभिलाक्षणिक का मतलब वी आई कर्व, वी आई वक्र आपको खींचना है। दो समतल वृत्ति कुंडलियों के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व हेतु व्यंजन की गणना करना है, तो दो कुंडलियां एक दूसरे के ऊपर लपेट दिया करते हैं और इसके बाद इनके बीच में अन्योन्य प्रेरकत्व आता है, M equal to mu naught L I square करके कुछ आता है, वो कर लीजिएगा आप।
एसी परिपथ में जिसमें प्रेरक प्रतिरोध धारता है, उसमें फेजर आरेख बना करके परिपथ की प्रतिबाधा के लिए व्यंजक निकालना है। तो देखिए जेड इक्वल टू आता है under root R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। ओके, प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल एवं धारा की प्रत्येक स्थिति के लिए संबंध लिखना है आपको। ओके, मतलब ई का फॉर्मूला लिखना है और धारा की प्रत्येक स्थिति के लिए धारा में विद्युत वाहक बल एवं धारा में प्रत्येक स्थिति के लिए आपको संबंध लिखना है। मतलब फाइनली जो वोल्टेज आएगा, जो करंट आएगा, उसमें आपको रिलेशनशिप निकली है। ओके, यस, अगला है सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए, जबकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। तो दो इसके कंसेप्ट थे, m equal to D by F, है ना, और दूसरा m equal to one plus D by F. दो कंसेप्ट आया करते थे, इसके कर लीजिएगा। हाइगेन के द्वितीय तरंगिकाओं सिद्धांत के आधार पर परावर्तन के नियमों की व्याख्या कीजिए। तो परावर्तन मैंने अभी ही कराया है, I equal to are का सिद्धांत मैंने करा दिया है परावर्तन का, बहुत बढ़िया डायग्राम के साथ मैंने कराया था, तो इसको आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है ना, देख करके इसको कर लीजिएगा। हाइगेन के आधार पर परावर्तन के नियमों की व्याख्या। तो डन, इस तरीके से हमारा पेपर नंबर थ्री भी एक तरीके से मैंने पूरा पूरा आपको करा दिया है। जो मैंने क्वेश्चन यहाँ पे छोड़े हैं, एक्चुअली बच्चों वो क्वेश्चन मैंने आपकी सिलेबस जो मैंने कराया है मेन सिलेबस, वहाँ पे मैंने करा रखे हैं, तो आप लोग वहाँ से जा करके उनको देख लीजिए। सभी मैंने ऑन एयर कर रखे हैं वीडियो, किसी में कोई लॉक नहीं लगा के रखा है, आप लोग वहाँ से देख लीजिए। आपका बहुमूल्य और कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।